Ancient kingdom का इतिहास। भाई, इसके बारे में हर one piece फ़ैन जानना चाहता है। देखो, ये one piece के उन मिस्ट्रीज में से आता है ना, जिसके बारे में मैं क्या ही कहूँ। भाई, बंदे इसके बारे में जानने के लिए तरस जाते हैं और ओडा इसके बारे में कुछ नहीं बताता। हाँ लेटेस्ट मांगा चैप्टर में उसने एक बात कंफर्म किया कि उस टाइम पे टेक्नोलॉजी एडवांस हुआ करती थी। और जिस तरह से आज के टाइम पे एग हेड आइलैंड है, ancient kingdom उस टाइम पे उससे कई ज़्यादा एडवांस टेक्नोलॉजी से भरी हुई थी। प्लस ये ancient kingdom से ही जो है ना व्हाइट सेंचुरी का इतिहास आता है, will of D आता है, one piece का वर्ल्ड आता है, one piece के अलग अलग प्रजातियाँ आती है और ये सारी चीजें यार शुरू होती हैं। अब देखो, अगर तुमने मेरा ये वाला वीडियो देखा है तो वहाँ पर मैंने एक बात कहा था कि one piece के वर्ल्ड में, I mean one piece का जो अर्थ है, वहाँ पर पहले के टाइम पे और भी ज्यादा प्लैनेट्स हुआ करते थे उसकी तरह, या कह लो मून हुआ करते थे, जो कहना चाहो कह सकते हो, और वहाँ से अलग अलग प्रजातियाँ आकर के यहाँ पे बस गई। अब देखो, इस बात को जो स्काइपिया में इस बुढ़े ने भी कंफर्म किया था कि the earth had never rejected anyone, ये तो हम है जिन्होंने एक दूसरे को रिजेक्ट किया है, मतलब ये कि आपस में पहले का टाइम पे बनती नहीं थी। अब देखो, जिस तरह से अभी लेटेस्ट मांगा चैप्टर में ओडा ने कंफर्म कर दिया कि उस टाइम पे टेक्नोलॉजी एडवांस थी और वो भी काफी ज्यादा एडवांस थी, तो इसका मतलब ये निकल के आता है कि उस टाइम पे इतनी ज्यादा टेक्नोलॉजी एडवांस होगी कि लोग एक प्लेनेट से दूसरे प्लेनेट तक भी जा सकते होंगे, आना जाना कर सकते होंगे, बातचीत कर सकते होंगे, मतलब कनेक्शन बहुत दूर तक फैला होगा। प्लस रॉजर ने जब one piece खोजा था तो वो हँसते हुए एक बात बोला था कि काश मैं तुम्हारे एरा में पैदा हुआ होता जॉय बॉय। इसका मतलब वो जो ancient kingdom था, वो वाला जो वाइट सेंचुरी का इतिहास था, वो एरा था जॉय बॉय का, और उस टाइम पे इस टाइप का वर्ल्ड था। अब देखो, हमें लूफी का ट्रू ड्रीम तो नहीं पता है, लेकिन जो लूफी का ट्रू ड्रीम है वही शायद एरा होगा जॉय बॉय का आज से 900 साल पहले, जब वो one piece के वर्ल्ड में था, उसने वैसा वर्ल्ड को बनाया था। खैर, बहुत सारे लोग ऐसा सोचते हैं कि लूफी आगे जाके one piece के वर्ल्ड में राज करेगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तुम एक बात बताओ, one piece में जितने टाइम भी अभी तक तुमने लूफी को देखा है, क्या कहीं पर भी लूफी ऐसा बिहेव करता है कि मैं यहाँ का राजा हूँ? भाई देखो, यहाँ तक कि वो जिस भी आइलैंड को आजाद करवाता ना, उसको पूरी तरह फ्री कर देता, हाँ उसको प्रोटेक्ट करता है। मतलब ये निकल के आता है कि उस टाइम पे जो जॉय बॉय था, ये हो सकता है ancient kingdom उसी के अंडर आता था, लेकिन उसको वो प्रोटेक्ट करता होगा। प्लस जो will of D वाले थे, ये सारे के सारे हो सकते हैं उस टाइम पे ancient kingdom को ही प्रोटेक्ट करते होंगे, जो कि वो करने में फेल हो गया। प्लस कुछ ऐसा हुआ होगा पहले के टाइम पे अलग अलग प्रजाति के लोग आकर के यहाँ पे रह के मतलब अपना मतलब लेन देन चलता था, लेकिन फिर एक टाइम पे हुआ क्या कि कुछ चूतिए जो आज के टाइम पे वर्ल्ड गवर्नमेंट है, प्लस जरा तुम देखो जो सेलेस्टियल ड्रैगन है, वो लोग हमेशा भाई ये एस्ट्रोनॉट वाला सूट पहने रहते हैं। इसका मतलब क्या, हाईली चांसेस ये निकल के आते हैं कि ये लोग इस प्लेनेट के है ही नहीं, I mean इस अर्थ के है ही नहीं। प्लस ईमू का भी हमने अभी तक फेस नहीं देखा, जिस वजह से हम गारंटी के साथ नहीं कह सकते कि ईमू इस वर्ल्ड की है।
हाँ, फाइव बुड्ढों को देख करके लगता है कि ये इस वर्ल्ड के हैं, मतलब देख के लगता है बिकॉज ये भी ह्यूमन की तरह दिखते हैं और कभी भी एस्ट्रोनॉट वाला सूट पहन के नहीं रहते हैं। लेकिन ईमू का चेहरा किसी ने अभी तक नहीं देखा है और यही सारे फसाद की जड़ है। तो यहाँ पे क्या हुआ होगा, इन लोगों ने उस टाइम पे फायदा उठाया होगा एक फ्री वर्ल्ड का, मतलब जहां पे सभी के सभी आजाद है, एक ऐसा दुनिया होगा, एक ऐसा अर्थ होगा जहां पे लोग मस्त रहते थे। बस फर्क ये था कि वो लोग अपने धुन में रहते थे, किसी में एकता नहीं थी, सब फ्री हुआ करते थे। लेकिन इन लोगों के दिमाग में ऐसा आया होगा उस टाइम पे कि चलो क्यों ना इनके ऊपर राज किया जाए, बिकॉज ये सब तो फ्री है, इनको गुलाम बनाया जाए। जिसमें एक फैमिली ने साथ नहीं दिया, अलाबास्टा किंगडम वाली नाफ्तारी फैमिली, जिस वजह से उनको गुस्सा तो है ही है। लेकिन वो लोग उस टाइम पे बड़ी सी वॉर जीतने के बाद प्लस ancient kingdom को पूरी तरह से मिटा दिया। इसका रीजन क्या है, देखो ancient kingdom अगर रहेगा ना तो भाई लोगों को हमेशा इतिहास के बारे में पता होगा, पर ancient kingdom के बारे में मिटा दो। अब देखो ये लाफ्टेल आइलैंड है कहां पर ये भी नहीं पता, प्लस ancient kingdom कैसे दिखता था बस हमें थोड़ा सा अंदाजा से, उसका नाम जब बताने वाला था ये बुढ़ा तो उसको गोली मार दिया गया, उसका नाम सुनने को हमें नहीं मिला। तो क्या ऐसा हो सकता है कि जो राफ्टेल आइलैंड है वही ancient kingdom हो? बस देखो ये जो है एक प्रेडिक्शन सा है, लेकिन हो सकता है कि ancient kingdom कहीं और पे भी हो, या फिर हो सकता है उसको तबाह कर दिया गया हो। लेकिन एक और चीज निकल के भी आता है, अगर ancient kingdom राफ्टेल में होता तो भाई ईमू उसको कब का तबाह कर दिया होता, बिकॉज ईमू को राफ्टेल के बारे में नहीं पता है और राफ्टेल कैसे जाना है इस बारे में भी उनको ज्यादा नहीं पता। अगर उनको पता रहता तो हो सकता है वो लोग पहले ही उड़ा के सब कुछ साफ कर चुके रहते। साथ ही साथ उस टाइम पे टेक्नोलॉजी इतनी ज्यादा एडवांस हुआ करती थी कि भाई देखो ऐसे भी पत्थर मौजूद थे जिसे तुम तबाह नहीं कर सकते, और ऐसी एंशिएंट राइटिंग से लिखा गया उन पत्थरों में कि तुम उसको मिटाओगे कैसे, बस उनको पढ़ने वाले भी कुछ ही लोग मौजूद हैं। अब देखो यहाँ से जो एक और डेविल फ्रूट वाला कॉन्सेप्ट जो है क्लियर होता है, मतलब अब जो है धीरे धीरे अंदाजा सा मिलने लग गया है। बिकॉज देखो ओडा ने एक बार कहा था जब उनसे जो है डेविल फ्रूट के बारे में भी पूछा गया था कि फ्यूचर में एक डॉक्टर आएगा जो सारे डेविल फ्रूट का कॉन्सेप्ट क्लियर करके चला जाएगा। यहाँ पर हो सकता है ओडा जो है डॉक्टर वेगापंक की ही बात कर रहे हैं, लेकिन फिर भी सोचने वाली बात यह है कि भाई ये डेविल फ्रूट बने कैसे। चलो हम डॉक्टर वेगापंक को देखते हैं। भाई डॉक्टर वेगापंक ने काइडो का डेविल फ्रूट का कॉपी बनाने का ट्राई किया, उसके हिसाब से एक फेलियर है, लेकिन मोमोनोसुके तो ड्रैगन बन सकता है। अब देखो मेरा ये मानना है कि हो सकता है डॉक्टर वेगापंक उस डेविल फ्रूट के अंदर विल डालने में नाकामयाब हो गया होगा, और हम सभी को पता है जितने भी ज़ोआन डेविल फ्रूट होते हैं उनके अंदर खुद का विल होता है। प्लस हम सबको एक और चीज पता है कि one piece के वर्ल्ड में जितनी भी इवेंट्स होती है, चाहे भूत प्रेत से लेके जितना कुछ भी है अगर दिखाया जाता है, इसके पीछे भी कोई ना कोई रीजन बताया जाता है, वो भी स्ट्रांग वाला कि ये कैसे है, साइंटिफिक रीजन दिया जाता है। तो हाईली चांसेस ये है कि ये जो डेविल फ्रूट का क्रिएट होना, डेविल फ्रूट बनना, ये जो one piece के वर्ल्ड में डेविल फ्रूट एग्जिस्ट करते हैं, इसका भी साइंटिफिक रीजन ये हो सकता है कि भाई उस टाइम पे ancient kingdom के टाइम पे आज से 900 साल पहले इन डेविल फ्रूट्स को बनाया गया होगा। साथ ही साथ लेटेस्ट चैप्टर में ये वाली जो वेगापंक है ये एक और बात बताती है कि उन्हें अगर इटरनल फ्लेम मिल जाए तो वो सन तक को क्रिएट कर सकते हैं। तो सोचो आज के टाइम पे ये लोग ये कर सकते हैं, तो उस टाइम पे क्या वो लोग डेविल फ्रूट को नहीं क्रिएट कर सकते थे? और ये सारे के सारे डेविल फ्रूट जो इन लोगों ने बनाए हैं ना, ये सब उस एंशिएंट टाइम पे बनाए होंगे और उस टाइम की टेक्नोलॉजी से बनाया गया है। साथ ही साथ one piece के वर्ल्ड में जो मेन पावर सिस्टम है, जो पहले से एग्जिस्ट करता था, जिसे बनाया नहीं गया, वो है हाकी। बिकॉज देखो जो कॉन्करर हाकी है ये पैदाइशी मिलता है, प्लस जो बाकी के हाकी है ये तो सबके पास रहता है, बस जगाना पड़ता है। लेकिन जो डेविल फ्रूट वाला है वो भाई खाना पड़ता है। तो हाँ, यहाँ पर हो सकता है कि डेविल फ्रूट को उस टाइम पे ancient kingdom वालों ने ही बनाया होगा। और एक चीज जरा तुम देखना, जितने भी नॉवेल्स है या सेलेस्टियल ड्रैगन्स हैं, ये सारे के सारे कभी भी भाई मरीन में तुम ज्यादा इनको नहीं देखोगे, ये सब सुपीरियर रहते हैं। बिकॉज भाई हो सकता है इनके पास हाकी वाकी होगा ही नहीं। हाँ, फाइव एल्डर्स हो सकते हैं उनके पास हाकी हो बिकॉज वो स्ट्रांग नजर आते हैं, लेकिन कभी भी तुमने वर्ल्ड नॉवल को देखा है? नहीं, इनको तुम स्ट्रांग नहीं नजर आएंगे। ये क्या करते हैं ना, इन लोगों ने माइंड वॉश करके यहाँ के लोगों को ही अपने गुलाम की तरह यूज किया। मरीन भी यार उनकी गुलाम है, बिकॉज हो सकता है उनको हिस्ट्री के बारे में पता ही ना, कुछ को छोड़ के उन्हें बस ऐसा नॉलेज है कि हमें सेलेस्टियल ड्रैगन को प्रोटेक्ट करना है। कुछ को पता है जैसा सीपी जीरो को कि भाई इन लोगों ने जो है इस वर्ल्ड को क्रिएट किया है, ये लोग यहाँ के भगवान है, लेकिन एक्चुअल में ये लोग बिल्कुल भी भगवान नहीं है। और रहा बात सन गॉड नीका का, तो देखो पहले के टाइम पे हो सकता है वो लोग सन की ही पूजा करते होंगे। और डेविल फ्रूट जब बनाया गया, ठीक है, जब डेविल फ्रूट को बनाया गया था तो उस टाइम पे सन गॉड को लेकर के भी डेविल फ्रूट बनाए होंगे। उस टाइम पे टेक्नोलॉजी उतनी ज्यादा एडवांस होगी और ये एक जोआन डेविल फ्रूट है तो उस टाइम पे हो सकता है यार कि इन लोगों ने वैसी पावर दे दी, हो सकता है उनके सन गॉड में ऐसी पावर होगी, उसको देख करके इन लोगों ने उस टाइप का डेविल फ्रूट बना दिया। प्लस जोआन डेविल फ्रूट था तो इस वजह से उसके अंदर खुद की सोचने की क्षमता आ गई थी, और उसी वजह से प्रीवियस टाइम पे 900 साल पहले उसका जो यूजर था, जिसे हम जॉय बॉय ही कहेंगे फिलहाल के लिए, बिकॉज हमें उसके बारे में बिल्कुल भी नहीं पता कौन था प्रीवियस यूजर। प्लस रहा बात रेड लाइन का, तो ये रेड लाइन पहले के टाइम पे एग्जिस्ट नहीं हुआ करती थी। पहले के टाइम पे पूरी तरह से ऑल ब्लू था, फिर रेड लाइन किसी तरह से अचानक से बना, या फिर हो सकता है बनाया गया, हो सकता है बेवकूफ बना के ही बनाया गया होगा, और बनाने के बाद हो सकता है जब इन्हें रियलाइज हुआ होगा ये जॉय बॉय वाली टीम को या ancient kingdom वाले लोगों को कि हमने एक बहुत गलत चीज बनाया, बिकॉज मुझे नहीं लगता है कि ये ईमू या फिर ये जो सेलेस्टियल ड्रैगन है उनके पास उतना दिमाग होगा, उतना टेक्नोलॉजी होगा कि वो लोग भाई रेड लाइन बना सकते हैं। ये हो सकता है ये ancient kingdom वालों ने ही बनाया होगा। हाँ वो बात अलग है, दिमाग में बेवकूफ बना के इनको किसी तरह से माइंड मैनिपुलेट करके बनवाया होगा, लेकिन फिर बाद में इन लोगों को रियलाइज हुआ होगा कि हमने ये चीज गलत चीज बना दिया। बट फिर जब इसको हटाने का बारी आया तो यहाँ पर बहुत बड़ा वॉर छिड़ गया होगा, और जिस वजह से बाकी तो पता ही है ये लोग हार गए होंगे, और हारने के बाद इनके हाथों से सब कुछ चला गया होगा। खैर देखो ज्यादा कुछ तो था नहीं बात करने के लिए, लेकिन हाँ ancient kingdom फिलहाल के टाइम पे जितना सॉल्व हुआ है वो देख के तो यही लग रहा है, और आगे और भी मिस्ट्री सॉल्व होंगे और फिलहाल देख के यही लग रहा है। अब तुम सबको हो सकता है कुछ और भी पॉसिबिलिटीज नजर आ सकती हैं और वो पॉसिबिलिटीज मैं सुनना चाहूंगा और तुम तुम्हारी राय बताओ यार। फिलहाल के लिए इतना ही, बाकी तुम सब फॉर्मेलिटी पूरा कर देना, लाइक सब्सक्राइब वाला, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लेना। तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।